तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि कौन से ऐसे FOODS हैं जो हमें नहीं खाने चाहिए, जिससे कि हमारी बॉडी पर बहुत ही ख़राब असर पड़ता है। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं। तो जो पहला FOOD आता है वो है फ्रूट जूसेस। दोस्तों जो रियल जूसेस होते हैं, जैसे कि किसी फ्रूट का जूस जो हम घर पर निकालते हैं वो तो अच्छे हैं, मगर जो जूसेस हम स्टोर से लेते हैं वो जूसेस बिल्कुल भी नहीं अच्छे होते हैं। ये तो बस वाटर, शुगर और आर्टिफिशियल फ्लेवरिंग है जो कि हमारी हेल्थ पर बहुत ही बुरा असर करते हैं। तो दोस्तों आज से ही आप अपने घर पर जूसेस निकालिए और उनका आनंद लीजिए और स्टोर के जूसेस को बाय बाय बोलिए। तो दोस्तों जो दूसरे नंबर पर हमें FOOD बिल्कुल नहीं लेना चाहिए वो है आइसक्रीम। दोस्तों पहले के समय में आइसक्रीम नेचुरल फ्लेवर के साथ हेल्दी होती थी, मगर आजकल आइसक्रीम बहुत ही बदल चुकी है। दोस्तों इसमें कोकोनट ऑयल और मिलावटी दूध इस्तेमाल होता है। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि आइसक्रीम में कोकोनट ऑयल बहुत ही ज़्यादा डेंजरस होता है। दोस्तों आइसक्रीम से आपका कोलेस्ट्रॉल बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है और जिससे आपको हार्ट की डिजीजेस भी हो सकती हैं। और इसके अलावा आपने रंग वाली आइसक्रीम देखी ही होगी जो कि बहुत ही ज़्यादा हमारी सेहत के लिए डेंजरस होती है। दोस्तों जो तीसरे नंबर पर FOOD आता है वो है एग्स। आप सोच रहे होंगे कि एग्स तो बहुत ही हेल्दी होते हैं, मगर मैं आपको बता दूं ये सिर्फ एक मिथ ही है। दोस्तों आप लोग अभी मुझे गालियां भी दे रहे होंगे, मगर कोई बात नहीं, मुझे आपकी सेहत की फिक्र है। दोस्तों वैसे तो ये प्रोटीन मिनरल से भरा होता है, मगर इससे कोलेस्ट्रॉल बहुत ही बढ़ता है। और आज के दिन हमारा जो लाइफस्टाइल है, हम बहुत ही कम हार्डवर्क करते हैं और हम घर पर ही बैठे रहते हैं और ज़्यादातर हम काम कुर्सी पर ही बैठकर करते हैं, तो हमारी बॉडी का वर्कआउट बहुत ही कम होता है और हमें इसे वीक में सिर्फ ज़्यादा से ज़्यादा एक बार ही लेना चाहिए। दोस्तों रीसेंट स्टडीज में पता चला है कि एक एग रोज खाने से आपकी लाइफ कम हो रही है। और दोस्तों जो चौथे नंबर पर सबसे खतरनाक FOOD आता है वो है माइक्रोवेव पॉपकॉर्न। यार अब आप फिर से मुझे गाली देंगे, क्योंकि मुझे पता है कि आप सभी लोग पॉपकॉर्न बहुत ही इंजॉय करते हैं और जब भी मूवीज देखने जाते हैं तो आप भर भर कर पॉपकॉर्न खाते हैं। दोस्तों, जो पॉपकॉर्न होते हैं वो परफ्लूरोनिक एसिड से भरे रहते हैं, जिसके चलते ये आपके ब्लड को बहुत ही गहरा बना देते हैं और इससे आपकी वेन्स में ब्लॉकेज हो जाती है और इससे ब्रीथिंग प्रॉब्लम्स बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाती हैं। तो दोस्तों, मैं तो आपको यही कहूँगा कि आप पॉपकॉर्न को मत खाइए और इसे जितना हो सके अवॉइड कीजिए। तो दोस्तों, जो पांचवें नंबर पर फूड आता है वो है वाइट चॉकलेट। दोस्तों, डार्क चॉकलेट तो बहुत ही बढ़िया होती है, मगर वाइट चॉकलेट बहुत ही खराब होती है। दोस्तों, इसमें शुगर का लेवल बहुत ही ज़्यादा होता है और क्योंकि इसमें चॉकलेट बीन्स नहीं होते इसलिए ये हमारी सेहत के लिए बहुत ही ज़्यादा खतरनाक हो जाती है। इसमें सिर्फ शुगर होने के कारण ही ये हमारे ब्लड को बहुत ही ज़्यादा मोटा करती है, जिससे कि हम बहुत ही हार्ट की डिजीजेस के करीब चले जाते हैं। तो दोस्तों, अगर आपको चॉकलेट खानी है तो कोशिश कीजिए कि आप डार्क चॉकलेट खाएं। तो दोस्तों, हमें उम्मीद है कि ये जो सेहत वाली आज हमने वीडियो बनाई है ये आपको बहुत ही पसंद आई होगी। इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कीजिए ताकि लोग अपनी सेहत के प्रति और भी ज़्यादा जागरूक हो सकें। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए क्योंकि हम आपके लिए ऐसी और भी इंटरेस्टिंग वीडियोस लेकर आते रहेंगे।